नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी Dominos से होम डिलीवरी करवाई है pizza की, या फिर कभी आपने Air India से कोई फ्लाइट ली है? अगर इन दोनों में से किसी भी सवाल का जवाब आपके लिए हां है तो बड़ा हाई चांस है कि आपका personal data leak हो चुका है इंटरनेट पर। पर्सनल डिटेल्स से मेरा मतलब है आपका नाम, आपके फोन का नंबर, आपके घर का address, आपके passport की डिटेल्स, यहां तक कि आपके Credit Card नंबर्स भी। ये एक ऐसी खबर है जिसको फिर से ज्यादा कवर नहीं किया गया मेन स्ट्रीम मीडिया में। तो आइए जानते हैं दोस्तों एग्जैक्टली क्या हुआ है और कैसे आप अपने डेटा को सुरक्षित रख सकते हैं अगर ऐसा कुछ फ्यूचर में होता है तो। Dominos india में सबसे बड़ी pizza delivery की कंपनी है शायद, और Air India देश की सबसे जानी मानी एयरलाइंस। इन दो कंपनीज में बड़े data breaches हुए हैं। अब ये क्या होता है data breach? इन कंपनीज के पास कस्टमर्स का डेटाबेस होता है, यानी जब आप pizza ऑर्डर कराते हैं Dominos से, आप अपने phone number से उनका phone number डायल करते हैं तो वो आपका phone number स्टोर कर लेते हैं कि इस नंबर से कॉल आया है, इस नाम के इंसान ने कॉल किया है और वो इस घर के address पर pizza डिलीवर करवाना चाहता है। तो 16 अप्रैल 2021 की बात है कि एक Israel based cyber crime intelligence company है, उसके को फाउंडर ने पाया कि हैकर्स ने पोस्ट कर रखा है और हैकर्स क्लेम कर रहे हैं कि उनके पास 13 टीबी से ज्यादा का डेटा है Dominos का, जिनमें 2015 से लेकर 2021 तक के 18 करोड़ ऑर्डर्स हैं। हैकर्स ने तकरीबन 4 करोड़ रुपए की डिमांड करी इस डेटा के लिए, और जब किसी ने इस डेटा को नहीं खरीदा तो उन्होंने इस डेटा को इंटरनेट पर पब्लिकली डाल दिया कि कोई भी देख पाए, एक सर्च पोर्टल बनाकर। उस सर्च पोर्टल पे बस आप मोबाइल नंबर लिखेंगे या email address लिखेंगे और उससे जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन नीचे आ जाएगी। आपने कितनी बार टोटल में Dominos से pizza ऑर्डर कराया है पिछले 6 सालों में, कितना टोटल अमाउंट स्पेंड किया है इन ऑर्डर्स पर, आपका लिंक्ड email address या मोबाइल नंबर क्या है, इंडिविजुअल ऑर्डर्स की क्या वैल्यू है, आपका डिलीवरी address क्या है with precise latitude and longitudinal information, यानी आपका एग्जैक्ट घर कहां पर है ये पता लग जाएगा उससे, और किन डेट और टाइम को ये ऑर्डर किए गए थे। ये सारी इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह से दिखती है। अभी के लिए Credit Card डिटेल्स लोगों की ऑनलाइन नहीं डाली गई हैं, लेकिन हैकर्स का क्लेम करना है कि उनके पास 1 मिलियन Credit Card डिटेल्स भी हैं और वो आने वाले टाइम में इसे भी पब्लिक बना देंगे। अप्रैल के महीने में जब ये डेटा सिर्फ डार्क वेब पे अवेलेबल था तो Dominos ने जवाब में ये statement the, No data pertaining to financial information of any person was accessed and the incident has not resulted in any operational or business impact. मतलब Dominos कह रहा है कि उनके बिजनेस पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, जो कि ऑब्वियस सी बात है, इनके बिजनेस पर क्या फर्क पड़ना है, कस्टमर्स का डेटा चोरी हुआ है ना यहां पर। As a policy we do not store financial details और credit card data of our customers, thus no such information has been compromised. तो Dominos की माने तो वो Credit Card data को सेव ही नहीं करती है कस्टमर्स के, लेकिन हैकर्स का कहना है कि उनके पास ये Credit Card डिटेल्स भी अवेलेबल है। किस पर यकीन किया जाए पता नहीं, लेकिन वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि मैं बताऊंगा इस चीज को अवॉइड करने के लिए क्या करना चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि ये सारा डेटा अगर इंटरनेट पे चला गया तो आपको क्या फर्क पड़ रहा है। कुछ लोगों को आपका घर का address पता लग जाएगा, कुछ लोगों को phone number पता लग जाएगा, क्या होगा आपको?
मैं आपको बताता हूं क्या असर पड़ता है इससे। आपको बड़ी आसानी से स्कैम किया जा सकता है इसका इस्तेमाल करके। ऐसे बहुत से स्कैम्स देखने को मिलते हैं जिन्हें अक्सर ओटीपी स्कैम्स कहा जाता है। कोई यहां पर फ्रॉड करने वाला इंसान आपको कॉल करके कहेगा कि आप ये हेलो, क्या आप Dhruv Rathee बोल रहे हैं? मैं कहूंगा हाँ। क्या आप इस एड्रेस पर रहते हैं? मैं कहूंगा हाँ। वो कहेंगे कि मैं इस बैंक से कॉल कर रहा हूं कंफर्म करने के लिए कि आपको ये ओटीपी आया है या नहीं आया। अब अगर उसके पास आपका नाम है, आपका एड्रेस है, आपके Credit Card details हैं, तो आपको लगेगा कि ये तो यकीन कर लेना चाहिए इस इंसान पर मुझे, क्योंकि ये तो मुझे सब कुछ बताने लग रहा है, तो बैंक से ही होगा पक्का ये आदमी कॉल करने वाला। तो मैं उसे कंफर्म करने के लिए अपना ओटीपी बताऊंगा और वो वहां से पैसे निकाल लेगा मेरे बैंक से। ऐसे एक्चुअली में बहुत से स्कैम्स हुए हैं जहां पर लोगों की पर्सनल डिटेल्स का इस्तेमाल करके उन्हें बेवकूफ बनाया जाता है और फ्रॉड किया जाता है। असल में प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, अगर किसी भी स्कैमर के पास आपका फुल नेम, घर का एड्रेस और phone number है और वो बड़े प्रोफेशनल तरीके से आपसे बात करता है, तो उसकी बातों में आकर बेवकूफ बनना बहुत आसान हो जाता है। अगर किसी भी इंसान के पास इतनी सारी डिटेल्स हैं आपके बारे में, तो आपको फोन पर बात करके लगेगा कि हाँ ये पक्का किसी बैंक से ही बोल रहा होगा, तभी इसको मेरे बारे में इतनी चीजें पता है, तो आप उसकी बातों में आकर बहक जाते हैं। ये सिर्फ एक तरीका बता रहा हूं मैं आपको दोस्तों, रियलिटी में स्कैम करने के ढेरों तरीके हैं आपका personal data इस्तेमाल करके। और इसके अलावा आपके personal data का मिसयूज किया जा सकता है फालतू की एड्स देने के लिए, आपके फोन नंबर्स पर स्पैमी मैसेजेस भेजने के लिए, जो फालतू के ऐड वाले एसएमएस आते रहते हैं। ये अक्सर वही होता है कि ये जो हैकर्स हैं ये डेटा को बेच देते हैं किसी बड़ी कंपनी को और वो कंपनीज इस्तेमाल करती हैं आपके फोन में स्पैम भरने के लिए। अब सॉल्यूशंस की बात करने से पहले आइए एक बार Air India के data breach को भी देख लेते हैं। Air India में जो data breach हुआ है ये 2011 से लेकर 2021 तक का data leak हुआ है 4.5 मिलियन से ज्यादा Air India के कस्टमर्स का। इसमें इनके नाम, date of birth, contact information, passport information, ticket information, Star Alliance या Air India का फ्रीक्वेंट फ्लायर नंबर और साथ ही साथ Credit Card data भी इंक्लूडेड है। अब Credit Card data में बात यह है दोस्तों कि इसका मतलब यह नहीं है कि Credit Card data leak हो गया तो ये सारे लोग, ये सारे हैकर्स आपका Credit Card इस्तेमाल करके कुछ भी ऑनलाइन खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं होता, क्योंकि सीवीवी नंबर होता है Credit Card के पीछे और ये सीवीवी नंबर इनके डेटाबेस में स्टोर नहीं होता है। तो ऐसे ये चिंता करने की जरूरत नहीं है कि एकदम से कोई भी आपके Credit Card से कुछ भी खरीद लेगा, लेकिन Credit Card का नंबर भी लीक होना बहुत बड़ी चीज होती है। जितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन लीक होगी उतना ही ज्यादा आसान होता जाएगा spammers के लिए और इन फ्रॉड करने वालों के लिए आपको बेवकूफ बनाना और स्कैम करना। अब देखो, कोई फोन कॉल करके आपको कहेगा कि आपका Credit Card नंबर ये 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 है, तो आपको लगेगा अच्छा ये तो पक्का Credit Card की कंपनी से बोल रहा है, तभी ये सब पूछ रहा है, तभी इसे ये सब पता है, इसलिए और भी आसान हो जाता है बेवकूफ बनाना। तो कम से कम Data spammers के पास जाए, हैकर्स के पास जाए, यही अच्छा रहता है। Air India ने इसके रिस्पॉन्स में कुछ कदम उठाए हैं, जैसे कि इन्होंने कहा है कि इन्होंने कॉम्प्रोमाइज सर्वर्स को अब सिक्योर कर लिया है, इन्होंने क्रेडिट कार्ड इश्यूअर्स को नोटिफाई कर दिया है। इंपॉर्टेंट चीज ये है दोस्तों कि ये कोई पहला data leak नहीं है। पिछले कुछ सालों में ढेरों data लीक्स देखने को मिले हैं देश भर में अलग अलग कंपनियों से। कहीं पर आधार का data leak हुआ था 2019 में जस्ट डायल कंपनी का data leak हुआ था, मई 2020 में अनअकैडमी का data breach हुआ था, कहीं पर बिग बास्केट का, कहीं पर मोबी क्विक का, इतने सारे data breaches हुए हैं इंडिया में। और सरकार के पर्सपेक्टिव से देखें, सरकार की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, सरकार ने अभी तक एक ढंग का data protection law नहीं बनाया है इंडिया में। European Union में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग GDPR लॉ एग्जिस्ट करता है। वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो ना सिर्फ इन कंपनीज को अकाउंटेबल ठहराता है जब भी कोई ऐसा data breach हो, बल्कि वो ये भी कहता है कि जो ये कंपनीज लोगों के data कलेक्ट करेंगी वो डेटा कलेक्शन मिनिमल होनी चाहिए। मतलब जिस कंपनी को जिस data की जरूरत है सिर्फ वही कलेक्ट किया जाए, बाकी फालतू का data वो ना स्टोर करे अपने सिस्टम्स में। और साथ ही साथ जो ये data स्टोर कर भी रहे हैं वो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के बाद डिलीट कर दिया जाए, और अगर कस्टमर्स रिक्वेस्ट करें तो भी उस data को डिलीट कर दिया जाए। लेकिन इंडिया में क्या है, आज के दिन अगर आप चाहोगे कि इन कंपनीज को बोलो कि ये जो आपने मेरा data ले रखा है इसे डिलीट कर दो अपने सर्वर्स, क्या कोई है ये तरीका करने का? कुछ गिनी चुनी कंपनीज ने कुछ ऑप्शंस डाल रखे हैं और वो भी बड़े हिडन ऑप्शंस हैं कि अगर आप चाहें तो अपना data हमारे डेटाबेस से डिलीट करवा सकते हैं, और उसमें भी ये कंपनीज जिन्होंने ये ऑप्शंस डाल रखे हैं वो हफ्ते लगा देते हैं ये करने में। तो ये तो हो गई सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब सवाल उठता है कि आप अपने आप से क्या कर सकते हो दोस्तों अपना data सिक्योर रखने के लिए। सबसे पहली चीज है कि जब भी आप ऑनलाइन कहीं पर अपना data डाल रहे हो तो उसे मिनिमाइज करने की कोशिश करो। जब भी कोई वेबसाइट आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन मांगती है तो एक्स्ट्रा चीजें देने की जरूरत नहीं है जब वो रिक्वायर्ड नहीं है। तो वो स्टार बना आता है ना कि आप अपना फुल नेम डालो, email address डालो, phone number पे कभी ऑप्शनल बना आ जाता है कई बार, तो जहां पर ऑप्शनल लिखा है उस चीज को मत डालो, फालतू में उन्हें वो data देने की जरूरत नहीं है जहां पर उसकी जरूरत नहीं है एक्चुअली में। अब अक्सर कई बार क्या होता है, जब आप अपनी Credit Card इंफॉर्मेशन डालते हो ऑनलाइन, वेबसाइट के नीचे ऑप्शन बना आता है कि save this credit card information for future purposes. मतलब वो वेबसाइट आपकी Credit Card डिटेल्स को सेव कर लेगी ताकि फ्यूचर में जब आप उस वेबसाइट को इस्तेमाल करो तो Credit Card इंफॉर्मेशन बड़ी आसानी से वहीं पर वेबसाइट पे अवेलेबल हो, आपको दोबारा से टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कई वेबसाइट्स में आज के दिन ऐसा ऑप्शन होता है। इस ऑप्शन को कभी मत क्लिक करना, इसका मतलब है कि वो वेबसाइट आपके Credit Card डिटेल्स को सेव कर रही है। तीसरा है कि कभी भी सेम पासवर्ड्स मत इस्तेमाल कीजिए अलग अलग वेबसाइट्स पर अकाउंट बनाते वक्त। होता क्या है, अगर एक वेबसाइट में यहां पर data breach होगा तो आपका पासवर्ड हैकर्स के पास चला जाएगा, और अगर वही पासवर्ड आपने कहीं और यूज कर रखा है तो हैकर्स को तो दूसरे अकाउंट्स का भी एक्सेस मिल जाएगा। अगर फेसबुक पर data breach होता है, हैकर्स को आपके ट्विटर, इंस्टाग्राम, इन सब का भी पासवर्ड पता लग जाएगा। इसीलिए अलग-अलग पासवर्ड रखिए। और अलग-अलग पासवर्ड रखने का मतलब ये नहीं है कि आपने यहां पर Dominos का पासवर्ड बनाया one two three four five six Dominos और Air India का पासवर्ड बना दिया one two three four five six Air India. Hacker बेवकूफ नहीं है, वो भी पैटर्न देख सकता है। अगर उसने देख लिया कि आपने यहां पर पासवर्ड इस्तेमाल कर रखा है one two three four five six Dominos, तो वो भी पता लगा सकता है बड़ी आसानी से कि अच्छा Air India में इसने पक्का लिखा होगा one two three four five six Air India. तो ऐसी चीजें भी मत कीजिए। बेहतर यही होता है कि कंप्लीटली डिफरेंट पासवर्ड रखिए। जितना कॉम्प्लेक्स और जितना लंबा पासवर्ड होगा उतना ही मुश्किल होगा हैकर्स के लिए गेस करना। इसी रीजन से पासवर्ड मैनेजर्स का इस्तेमाल करना अच्छा रहता है। आईओएस के अंदर तो इनबिल्ट ही होता है आईफोन और आईपैड के अंदर, उसी पासवर्ड मैनेजर का इस्तेमाल कर लीजिए जो ये फोन खुद से सजेस्ट करता है। वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स और लंबे पासवर्ड सजेस्ट करते हैं जो कि जिनमें अलग-अलग लेटर्स और सिंबल्स का मिक्सचर होता है, जो कि कोई भी इंसान याद भी नहीं रख सकता वैसे। चौथा है कि इंटरनेट पर ब्राउजिंग करते वक्त हमेशा एक vpn का इस्तेमाल कीजिए अपने लोकेशन डेटा को सिक्योर रखने के लिए। होता क्या है, आज के दिन बहुत सी वेबसाइट्स, ऑलमोस्ट हर एक वेबसाइट को आपकी लोकेशन पता होती है आपके आईपी एड्रेस से। आपका जो आईपी एड्रेस है वो आपकी लोकेशन रिवील कर देता है और ये वेबसाइट्स इस डेटा को स्टोर करती हैं अक्सर। इन्हें पता होता है कि आप कौन सी कंट्री से, कौन से रीजन से उस वेबसाइट को विजिट करने लग रहे हैं और vpn इसी चीज को छुपा कर रखता है। अगर कभी भी आपको कोई एसएमएस आता है जिसमें लिखा हुआ है कि रॉन्ग सीवीवी एंटर्ड या रॉन्ग पिन एंटर्ड, तो उस एसएमएस को सीरियसली लीजिए। बहुत से लोग ऐसी चीजों को सीरियसली नहीं लेते हैं। अब जो किसी का व्हाट्सएप आ जाए तो बड़े तुरंत रिस्पॉन्ड कर देते हैं, लेकिन ऐसे इंपॉर्टेंट एसएमएस को अक्सर इग्नोर कर देते हैं। अगर ऐसा होता है तो बैंक को इन्फॉर्म कीजिए और अपने कार्ड को ब्लॉक कीजिए। इसका मतलब है कि किसी के पास आपके बाकी Credit Card details मौजूद हैं लेकिन सीवीवी नहीं है उनके पास, और वो सीवीवी उनके पास जाना नहीं चाहिए और ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुक्के से कहीं उन्हें पता लग जाए, वो ट्राई करते रहें। तो next point, one of the most important points है, अगर कभी भी आपको कोई फोन करता है और कहता है कि जरा मुझे ओटीपी बता दो जो आपके फोन पर आया है, मैं बैंक से बोल रहा हूं, मैं यहां से बोल रहा हूं, फलाना ढिमकाना, मत यकीन करो। कभी भी किसी को भी अपना ओटीपी मत बताओ। ओटीपी जो होता है सिर्फ आपके लिए होता है। आप किसी वेबसाइट को खोल रहे होते हो, लॉग इन कर रहे होते हो, उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। किसी दूसरे इंसान को कभी जरूरत नहीं होती ओटीपी की, कभी भी नहीं। नेक्स्ट, जब भी आप किसी वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाते हैं, पासवर्ड डालते हैं, तो अक्सर सिक्योरिटी क्वेश्चंस के लिए वेबसाइट पूछती है। जरा ध्यान रखिए, ये ज्यादातर सिक्योरिटी क्वेश्चंस होते हैं कि आपके कुत्ते का नाम क्या है, आपकी मदर का मेडन नेम क्या है। ये बड़े ऐसे सवाल हैं जो बड़ी आसानी से आज के दिन सोशल मीडिया पर मिल सकते हैं। तो इन सिक्योरिटी क्वेश्चंस में ध्यान रखिए कि ऐसे सवालों के जवाब मत डालिए जिनके जवाब आपके सोशल मीडिया पर पब्लिकली सबको देखने के लिए मिलेंगे। आज के दिन बहुत से लोग सोशल मीडिया पर ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं जो कि उन्हीं सिक्योरिटी क्वेश्चंस के आंसर होते हैं, इसका भी ध्यान रखिए। इसके बाद अपने फोन के ऑपरेटिंग सिस्टम को और कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हमेशा अप टू डेट रखिए, लेटेस्ट वर्जन पर रखिए। पुराने वर्जन्स में अक्सर कमियां होती हैं, लूप होल्स होते हैं जिन्हें हैकर्स एक्सेस कर सकते हैं और एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट बड़ा आसान है फॉलो करना। जब भी आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो उसका यूआरएल देखिए, क्या वो एच S से शुरू होती है वेबसाइट या फिर सिर्फ एच टी टी पी से शुरू होती है। ये जो एस लेटर है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट लेटर है। एस का मतलब है सिक्योर। जो भी वेबसाइट सिर्फ एच टी टी पी से शुरू होती है उस वेबसाइट पर मत जाइए, वो सिक्योर वेबसाइट नहीं है। जो भी वेबसाइट्स एच टी टी पी एस से शुरू होती हैं वो सिक्योर वेबसाइट्स हैं। जैसे मेरी भी वेबसाइट है वो एच टी टी पी एस से शुरू होती है। जब भी मैं खुद से कुछ करता हूं तो इन चीजों का ध्यान रखने की पूरी कोशिश करता हूं। जैसे जो ऐप भी बनाई है मैंने खुद की, Dhruv Rathee ऐप, आपको पता ही होगा, वो ऐप कम से कम डेटा लेने की कोशिश करती है आपसे। आप उस ऐप में अपना अकाउंट बनाएंगे तो सिर्फ आप जो नाम डालेंगे और आपका ईमेल और खुद से डिसाइड किया हुआ पासवर्ड। वो ऐप आपका कोई लोकेशन डेटा नहीं मांगती, कोई phone number नहीं मांगती, इन चीजों की जरूरत ही नहीं है, तो क्यों फालतू में कलेक्ट करी जाए। ये जो डेटा कलेक्शन है लोगों की, ये मिनिमल रहनी चाहिए, कम से कम हो। और एक फाइनल टिप दोस्तों, हमेशा याद रखिए, दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं होता। बहुत सी वेबसाइट्स आपका डेटा कलेक्ट करती हैं आपको फ्री का लालच दिखाकर कि ये देखो ये सामान यहां पर फ्री में मिलने लग रहा है, आ जाओ आ जाओ अपना डेटा दे दो यहां पर। इसका शायद सबसे बड़ा एग्जाम्पल फेसबुक ही है, जो आपके डेटा को कलेक्ट करती है और उस डेटा को बाद में बेचा जाता है। तो टेक्निकली वो चीजें फ्री नहीं है, आप अपने डेटा को देने लग रहे हो उन वेबसाइट्स को इस फ्री के रिटर्न में। और एंड में मैं ये कहना चाहूंगा दोस्तों कि जो सारी टिप्स मैंने आपको दी, ये कोई 100% गारंटी नहीं है कि इनसे आपका डेटा सिक्योर रहेगा, लेकिन काफी हद तक ये आपके डेटा को सिक्योर रखने में मदद जरूर करेंगी। एंड में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो at the end of the day सरकार के ऊपर ही है कि वो स्ट्रॉन्ग रेगुलेशंस बनाए, रूल्स बनाए, और इन कंपनीज के ऊपर है कि ये रिस्पॉन्सिबली बिहेव करें आपके डेटा को लेकर। उम्मीद करता हूं ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।